नमस्ते, सत श्री अकाल, केम छो, अस्सलाम वालेकुम viewers. This is Priya. Today we will start class 9 civics chapter 1, what is democracy, why democracy. एक बार की बात है, जब मैं अपने स्टूडेंट्स को वर्ल्ड टूर पे लेके जा रही थी तो इतने में ही किट्टी और चिट्टी दोनों ही बोलती हैं कि मैम वर्ल्ड टूर पे ले जाने से पहले हमें ये तो बता दो कि Democracy क्या होती है। तब मैंने उन दोनों को बताया Democracy ऐसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है जहाँ पे पीपल इलेक्ट करते हैं अपने रूलर को वोट देके। बट नॉन डेमोक्रेटिक कंट्री में ऐसा नहीं होता, वहाँ पे पीपल्स को राइट ही नहीं होता कि वो अपने रूलर को चूज कर सके। डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज के एग्जाम्पल्स बताती हूँ मैं, जैसे कि म्यांमार, वहाँ पे नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है क्योंकि वहाँ पे आर्मी का रूल चलता है, वहाँ पे लोग इलेक्ट नहीं करते हैं अपने रूलर को, जो आर्मी का हेड होता है ना उसे ही रूलर बना दिया जाता है उस कंट्री का। ऐसे रूल को हम डिक्टेटरशिप बोलते हैं। एक और एग्जाम्पल बताती हूँ, साउथ अमेरिका में एक कंट्री है चिली, वहाँ पे एक रूलर था जिसका नाम था पिनोशे। ये भी डिक्टेटर ही था, आर्मी का हेड था, इसको लोगों ने चूज नहीं किया था। ऐसे ही सऊदी अरेबिया में मोनार्की रूल चलता है। मोनार्की बोले तो किंग का रूल चलता है। उस किंग को पीपल्स तो चूज नहीं करते हैं, पीपल इलेक्ट नहीं करते हैं। वो किंग इसलिए बनते हैं क्योंकि उनका जन्म, उनका बर्थ रॉयल फैमिली में होता है। किट्टी के माइंड में एक डाउट आता है, वो बोलती है मैम क्या कोई भी कंट्री जो इलेक्शन करवा रही है वो एक डेमोक्रेटिक कंट्री है? मैंने बोला नहीं बेटा, हमें इसको बहुत अच्छे से देखना पड़ता है कि कहीं ऐसा तो नहीं ये कंट्री बस प्रिटेंड कर रही है कि हाँ हमारे यहाँ Democracy है, लेकिन वहाँ पे Democracy नहीं होती। तो इसके लिए हमें इसके फीचर्स देखने पड़ेंगे कि एक डेमोक्रेटिक कंट्री में क्या-क्या फीचर्स होने चाहिए। और Democracy के फीचर्स पढ़ना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हमें डेफिनेशन में तो ये बताया ही नहीं है कि कौन से रूलर रूल करते हैं, कौन से पीपल होते हैं जो इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं और किस टाइप की गवर्नमेंट फॉर्म होती है Democracy में। Democracy के फर्स्ट फीचर को समझने के लिए हम चलते हैं पाकिस्तान। वहाँ पे अक्टूबर 1999 में एक मिलिट्री का हेड था जिसका नाम था जनरल परवेज मुशर्रफ। इसने अपनी मिलिट्री की हेल्प से वहाँ के रूलर को फोर्सफुली हटा दिया और खुद को डिक्लेयर कर दिया कि मैं हूँ आज से यहाँ का चीफ एग्जीक्यूटिव। फिर बाद में इन्होंने बोला कि मैं हूँ यहाँ का प्रेसिडेंट। नेक्स्ट 5 ईयर भी यही प्रेसिडेंट बनना चाहते थे, लेकिन फिर भी एक रेफरेंडम हुआ पाकिस्तान में। रेफरेंडम बोले तो सभी लोगों ने वोट किया कि इसी को प्रेसिडेंट बनाना चाहिए या कोई और प्रेसिडेंट बनना चाहिए। तो सारे के सारे वोट इन्हीं के फेवर में आए और ये बन गए प्रेसिडेंट। बट जो पाकिस्तान की मीडिया थी, ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन के लोग थे और जो Democracy एक्टिविस्ट थे, वो बोल रहे थे कि जो रेफरेंडम हुआ है वो माल प्रैक्टिस और फ्रॉड के बेसिस पे हुआ है, बहुत गलत तरीके से हुआ है, क्योंकि लोग तो चाहते ही नहीं है इन्हें प्रेसिडेंट बनाना, तो लोग कैसे वोट दे सकते हैं। तो इस वोट में घपलेबाजी है। 2002 में परवेज मुशर्रफ की गवर्नमेंट ने एक लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर किया। अब इसके अकॉर्डिंग है ना, कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस कर दिए पाकिस्तान में, और जो नेशनल और प्रोविंशियल असेंबली थी ना, जैसे कि यहाँ पे लोकसभा और राज्यसभा होती है, उसको भी अब प्रेसिडेंट डिसमिस कर सकता है, कभी भी हटा सकता है। और जो सिविलियन कैबिनेट है उस पे भी अपना पूरा हक जमा लिया और कहा कि जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल है, जिसमें सबसे ज़्यादा मिलिट्री ऑफिसर्स होते हैं, वो ही अब सारा रूल करेगी सिविलियन कैबिनेट पे। सिविलियन कैबिनेट में वो पीपल्स थे जो इलेक्ट होकर आए थे, बट उनके हाथ में तो कोई पावर ही नहीं थी, सारी पावर मिलिट्री ऑफिसर्स के हाथ में ही थी। तो ये कोई डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट थोड़ी ना है, यहाँ पर Democracy बिल्कुल भी नहीं है। तो फर्स्ट फीचर हमारा Democracy का यही बोलता है कि in a democracy the final decision making power must rest with those elected by the people. उस पर्सन के हाथ में, उस रूलर के हाथ में सारी पावर होनी चाहिए जिसको पीपल ने इलेक्ट किया है, ना कि जो रूलर जबरदस्ती बना है। Democracy के सेकंड फीचर को समझने के लिए हम चलते हैं चाइना और मैक्सिको में। चाइना में एवरी फाइव ईयर में इलेक्शन होते हैं पार्लियामेंट के, और यहाँ की पार्लियामेंट का नाम है योंग योंग रैम नीम दाई बो दाओ हुई। ये नेम सुन के किट्टी बोलती है कि मैम क्या इस पार्लियामेंट का कोई और नाम नहीं है क्या? ये चाइनीज नेम तो मुझे समझ ही नहीं आ रहा। फिर मैंने बोला हाँ क्यों नहीं, चाइना में प्रेसिडेंट को अपॉइंट करने की पावर नेशनल पीपल्स कांग्रेस के हाथ में ही होती है। पार्लियामेंट बहुत पावरफुल होती है यहाँ पे। इस पार्लियामेंट में थ्री थाउजेंड मेंबर आते हैं इलेक्ट होके पूरे ऑल ओवर चाइना से, और कुछ मेंबर्स को तो आर्मी भी इलेक्ट करती है। और यहाँ पे चाइना में इंडिया जैसा रूल नहीं है कि डिफरेंट डिफरेंट पार्टीज हो, जैसे इंडिया में अलग-अलग होती है ना, बीजेपी हो गया, कांग्रेस हो गया, यहाँ पर ओनली सिंगल पार्टी होती है जिसका नाम है चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी। इसके अंदर ही छोटी-छोटी पार्टी होती है, लेकिन एक सिंगल जो पार्टी होती है वो चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी ही है। और कोई भी पर्सन जो इलेक्शन के लिए खड़ा हो रहा है, जो कैंडिडेट खड़ा हो रहा है, उसको पहले अप्रूवल लेनी पड़ती है इस चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी से, या फिर जो चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के मेंबर्स हैं, एट स्मॉल पार्टीज हैं उसमें छोटी-छोटी, वो ही पार्टिसिपेट ले पाती हैं। तो यहाँ पे हमेशा गवर्नमेंट कम्युनिस्ट पार्टी की ही बनती है। अब चलते हैं मैक्सिको।
मैक्सिको 1930 में इंडिपेंडेंट हुआ था, आज़ाद हुआ था गुलामी से, और यहाँ पे एवरी सिक्स ईयर में प्रेसिडेंट को इलेक्ट किया जाता है। तब से यहाँ पर कोई डिक्टेटर रूल नहीं था। 2000 तक इलेक्शन में एक ही पार्टी जीतती आ रही थी यहाँ पर, जिसका नाम था PRI, institutional revolutionary party. PRI elections में जीतने के लिए डर्टी ट्रिक्स को अपनाती थी, जैसे कि गवर्नमेंट ऑफिस में जो एम्प्लॉय होते थे उनको बोला जाता था फोर्सफुली कि वो मीटिंग को अटेंड करे पीआरआई की, और जो टीचर्स होते थे ना गवर्नमेंट स्कूल में, उनको बोला जाता था कि आप पेरेंट्स को बोलो कि वो पीआरआई को ही वोट दे। और मीडिया में भी इनके गलत कामों को दिखाया नहीं जाता था। और जो ऑपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज होते थे ना, अगर वो इनको क्रिटिसाइज करते थे तो भी ये सब चीज़ें मीडिया में नहीं दिखाई जाती थी। और पोलिंग बूथ को लास्ट मोमेंट पे, एंड मोमेंट पे, लास्ट मिनट पे एक जगह से दूसरी जगह पे शिफ्ट कर दिया जाता था, जिससे कि लोगों को डिफ़िकल्टी होती थी वोट देने में। पीआरआई बहुत ज़्यादा मनी खर्च करती थी इलेक्शन के कैंपेन के लिए। ये सुनने के बाद चिट्टी बोलती है कि मैम ये पीआरआई तो एकदम छोटे भीम में जो कालिया आता है ना उसकी तरह है, वो भी ऐसे ही डर्टी ट्रिक्स अपनाता था जीतने के लिए। वाह वाह क्या बात चिट्टी बेटा, तुम्हें तो मानना ही पड़ेगा। तो हमने देखा कि चाइना में और मैक्सिको में किस टाइप से इलेक्शंस होते हैं। चाइना में जो इलेक्शंस होते हैं वहाँ पर एक ही पार्टी जीतती है, कम्युनिस्ट पार्टी, तो इलेक्शन का फ़ायदा ही क्या है। ऐसे ही मैक्सिको में भी इलेक्शन दे होते हैं, लोग वोट तो देते हैं, लेकिन उस वोट का फ़ायदा ही क्या है जब पीआरआई को ही जीतना है हमेशा डर्टी ट्रिक्स करके। इसीलिए तो यहाँ पे Democracy है ही नहीं, क्योंकि Democracy का सेकंड फीचर बोलता है कि a democracy must be based on a free and fair election where those currently in power have a fair chance of losing. It means जो भी इलेक्शन हो रहे हैं वो फ्री और फेयर तरीके से होने चाहिए, वहाँ पे कोई भी डर्टी ट्रिक्स नहीं होनी चाहिए, और जो भी पर्सन करंटली पावर में है उसे डर होना चाहिए कि अगर मैंने अच्छे से काम नहीं किया तो मैं अपनी पावर लूज कर दूंगा, लोग किसी और को वोट दे देंगे। अब चलते हैं और कंट्रीज में Democracy के थर्ड फीचर को समझने के लिए। टन टन Democracy के लिए पीपल्स ने काफ़ी स्ट्रगल किया है और डिमांड की थी कि यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज होना चाहिए। यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज बोले तो सभी को राइट होना चाहिए वोट देने का, जो भी 18 ईयर से अबव है। लेकिन फिर भी अभी भी किसी किसी कंट्री में ये राइट नहीं मिलता, इक्वल राइट नहीं मिलता वोट देने का। जैसे कि 2015 तक सऊदी अरेबिया में वीमेन को राइट ही नहीं था कि वो वोट दे सके। ऐसे ही एस्टोनिया में रशियन माइनॉरिटीज़ को डिफ़िकल्टीज होती थी वोट देने में, क्योंकि सिटीजनशिप के रूल्स डिफरेंट डिफरेंट थे वहाँ पे। और एक और कंट्री जिसका नाम था फिजी, वहाँ पे भी इंडिजिनस फिजी को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती थी इंडियन फिजियन के कंपैरिजन में। जबकि Democracy में तो ये बोला जाता है कि पॉलिटिकल इक्वालिटी होनी चाहिए, सभी को इक्वल राइट मिलना चाहिए। तो इसलिए जो थर्ड फीचर है Democracy का वो यही बोलता है, in a democracy each adult citizen must have one vote and each vote must have one value. It means एक सिटीजन को एक ही वोट देने का अधिकार है और उस एक वोट की वैल्यू एक ही होगी। मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, Democracy के नेक्स्ट फीचर को समझने के लिए हम चलते हैं अफ्रीका की एक कंट्री में जिसका नाम है जिम्बाब्वे। यहाँ के पीपल्स को इंडिपेंडेंस मिली थी वाइट माइनॉरिटी ब्रिटिशर से 1980 में। तब से एक ही पार्टी यहाँ पे रूल करती हुई आई है जिसका नाम है ZANU PF। इस पार्टी के लीडर का नाम है रॉबर्ट मुगाबे। ये एक पॉपुलर लीडर तो थे, लेकिन ये अनफेयर प्रैक्टिस को यूज करते थे इलेक्शन में जीतने के लिए, और इनकी गवर्नमेंट ने कॉन्स्टिट्यूशन भी काफ़ी बार चेंज किया था प्रेसिडेंट की पावर को इंक्रीज करने के लिए और लेस अकाउंटेबल होने के लिए। जब गवर्नमेंट को जवाब देना पड़ता है पब्लिक को कि गवर्नमेंट क्या कर रही है और कैसे डिसीजंस ले रही है, तो उसे बोला जाता है अकाउंटेबल। और लेस अकाउंटेबल मतलब कि बहुत ही कम गवर्नमेंट को जवाब देना पड़ता है, वो पब्लिक को बताती ही नहीं है कि उसने कैसे डिसीजंस लिए हैं और क्या कर रही है पब्लिक के लिए। रॉबर्ट मुगाबे की जो पार्टी थी वो ऑपोजिशन पार्टी के वर्कर को हैरेस करती थी और उनकी मीटिंग को डिस्टर्ब कर दिया जाता था, स्टॉप कर दिया जाता था। अगर कोई पब्लिक प्रोटेस्ट हो रहा है या कोई डेमोन्स्ट्रेशन हो रहा है गवर्नमेंट के अगेंस्ट, तो उसे इलीगल माना जाता था। प्रेसिडेंट को क्रिटिसाइज करने के लिए लिमिटेड लॉ बनाए गए थे और जो टेलीविज़न और रेडियो था ना, वो भी कंट्रोल में था प्रेसिडेंट के, गवर्नमेंट के अगेंस्ट कुछ भी नहीं दिखाया जाता था उसमें। और जो इंडिपेंडेंट न्यूज़पेपर्स थे उसके जर्नलिस्ट को भी हैरेस किया जाता था, उन्हें बोला जाता था कि आप हमारे अगेंस्ट कुछ भी नहीं लिखोगे। इतना ही नहीं, अगर कोर्ट के जजमेंट्स गवर्नमेंट के अगेंस्ट होते थे तो उसे भी गवर्नमेंट इग्नोर करती थी और जजेस को प्रेशराइज किया जाता था। हर बुराई का एंड तो होता ही है, तो ऐसे ही इस पार्टी का भी एंड हो गया 2017 में। इस कंट्री से हमें ये लेसन मिलता है कि रूलर का पॉपुलर होना ही Democracy नहीं होता, पॉपुलर गवर्नमेंट भी अनडेमोक्रेटिक होती है। पॉपुलर लीडर्स भी ऑटोक्रेटिक हो सकते हैं। ऑटोक्रेटिक बोले तो जो अपनी मनमानी करते हैं। अगर किसी कंट्री में पॉपुलर गवर्नमेंट है तो उसे Democracy के लिए इलेक्शन से पहले और इलेक्शन के बाद की एक्टिविटी को अच्छा करना होगा। जैसे कि इलेक्शन से पहले जो ऑपोजिशन पार्टी है उसको बोलने का राइट हो, वहाँ के जो सिटीजन्स हैं उनको बेसिक राइट्स मिले, उनकी रिस्पेक्ट हो, सिटीजन्स किसी भी चीज़ को फ्री होके थिंक कर सके, सोच सके, उन पे कोई प्रेशर ना हो और अपने ओपिनियन को एक्सप्रेस कर सके पब्लिक में और एसोसिएशन बना सके, प्रोटेस्ट कर सके और भी काफ़ी सारे पॉलिटिकल एक्शन ले सके। लॉ के सामने, कानून के सामने सभी लोग इक्वल हों और जो भी राइट है उसको प्रोटेक्ट कर सके एक इंडिपेंडेंट जुडिशरी और सभी लोग इस जुडिशरी के ऑर्डर्स को फॉलो करें। ऐसे ही इलेक्शन के बाद कुछ कंडीशन अप्लाई की जाती हैं, जैसे कि जो भी गवर्नमेंट जीती है इलेक्शन में, वो ऐसा नहीं है कि वो कुछ भी मनमानी करे, नहीं, उन्हें बेसिक रूल्स की रिस्पेक्ट करनी पड़ती है और माइनॉरिटीज़ के राइट्स की भी रिस्पेक्ट करनी पड़ती है। और कोई भी मेजर डिसीजन होता है ना, वो पूरा एक कंसल्टेशन के थ्रू जाता है, सभी लोगों से सजेशन लेनी पड़ती है। जो भी ऑफिस बियरर हैं, ऑफिस बियरर बोले तो जो पर्सन गवर्नमेंट में काम कर रहे हैं उनका राइट और रिस्पॉन्सिबिलिटीज कॉन्स्टिट्यूशन में लिखी गई है कि उनको अकाउंटेबल होना चाहिए पीपल्स के लिए ही नहीं बल्कि इंडिपेंडेंट ऑफिशियल्स के लिए भी। तभी तो Democracy के फोर्थ फीचर में बोला गया है कि a democratic government rules within a limits set by constitutional law and citizens right. It means democratic government को कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ और सिटीजन्स राइट को ध्यान में रखते हुए रूल करना होगा। अब किट्टी बोलती है कि मैम आपने हमें व्हाट इज Democracy बता दिया, उसके फीचर्स बता दिए, अब हमें ये भी बता दो कि Democracy होता क्यों है, वाई Democracy. इतने सारे क्वेश्चन बेटा, मुझे तो ऐसा लगता है कि तुम बड़े होके पॉलिटिशियन बनना चाहती हो। अब ध्यान से सुनो कि क्यों है Democracy. तो सबसे पहले मैं बताऊंगी इसके डिसएडवांटेजेस। Democracy में लीडर्स चेंज होते रहते हैं, इस वजह से इंस्टेबिलिटी बनी रहती है। और Democracy में ना पॉलिटिकल कंपटीशन तो कितना ज़्यादा होता है, सब अपनी पावर दिखाते हैं, पावर प्ले होता है, इस वजह से कोई स्कोप ही नहीं है मोरालिटी का। मोरालिटी बोले तो कि क्या राइट है, क्या रॉन्ग है, क्या गुड है, क्या बैड है। किसी भी डिसीजन को लेने के लिए बहुत लोगों से कंसल्ट करना पड़ता है, इस वजह से डिसीजन में डिले भी हो जाता है। जो भी लीडर इलेक्ट होकर आता है उसे यही नहीं पता होता कि पीपल का बेस्ट इंटरेस्ट किस में है, इस वजह से बैड डिसीजंस ले लिए जाते हैं। और करप्शन तो Democracy में होता ही होता है, क्योंकि इलेक्टोरल कंपटीशन जो रहता है। ऑर्डिनरी पीपल, आम जनता को यही नहीं पता होता कि क्या ठीक है उनके लिए और क्या गलत, तो इसलिए Democracy कोई एक मैजिकल सॉल्यूशन तो है नहीं, क्योंकि इसने पॉवर्टी भी एंड नहीं की है हमारी कंट्री की। Democracy ऐसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है जहाँ पे पीपल्स खुद डिसीजन लेते हैं, बट क्या ये डिसीजन ठीक है या नहीं, इसका कैसे पता चलेगा? तो क्या कोई और भी ऐसी कोई गवर्नमेंट है जो Democracy से बेटर है? इसका आंसर फाइंड आउट करने के लिए हम पढ़ेंगे एडवांटेजेस ऑफ Democracy. चलो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, बोरिया बिस्तरा उठाओ और चलते हैं हम चाइना। वहां पर 1958 से 1961 तक फैमिन हुई थी। भूख की वजह से 3 करोड़ पीपल्स मर रहे थे। उस टाइम पर इंडिया की इकोनॉमिक कंडीशन चाइना की इकोनॉमिक कंडीशन से बेटर नहीं थी। तब भी शुक्र है भगवान का कि कोई फैमिन नहीं हुई इंडिया में। और इकोनॉमिक्स बोलते हैं कि ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि दोनों कंट्रीज की डिफरेंट गवर्नमेंट पॉलिसीज थी। इंडिया में डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होने की वजह से यहाँ की गवर्नमेंट को रिस्पॉन्ड करना पड़ता है टाइमली फूड स्कैरिसिटी के लिए, बट चाइना में ऐसा नहीं है, इस वजह से वहाँ पे फैमिन हो गई थी। अगर चाइना में मल्टी पार्टी इलेक्शंस होते और गवर्नमेंट को ऑपोजिशन पार्टी और प्रेस फ्रीली क्रिटिसाइज कर पाती तो शायद ये फैमिन से इतने सारे पीपल्स नहीं मरते। इसीलिए फर्स्ट एडवांटेज Democracy का ये है कि a democratic government is a better government because it is a more accountable form of government. It means government को अकाउंटेबल रहना पड़ता है। अकाउंटेबल मतलब कि जवाब देना पड़ता है अगर किसी भी डिसीजन को लिया है उन्होंने तो, या वो क्या कर रही हैं पीपल्स के लिए। Second advantage, democracy improves the quality of decision making. It means democracy में कोई भी डिसीजन लिया जाता है तो उसको पूरा प्रॉपर कंसल्टेशन के साथ और सभी के साथ डिस्कशन करके लिया जाता है। इस वजह से डिले भी हो जाता है डिसीजन, बट एक परफेक्ट, एक सही डिसीजन लिया जाता है। तो Democracy में इम्प्रूव होती है डिसीजन मेकिंग की क्वालिटी, क्योंकि बहुत सोच समझ के लेते हैं डिसीजन। थर्ड एडवांटेज भी सेकंड एडवांटेज से रिलेटेड है। इसमें बताया गया है कि democracy provides a method to deal with differences and conflicts. It means जो डिफरेंट डिफरेंट पीपल हैं, जैसे कि डिफरेंट रीजन पे रहते हैं लोग, डिफरेंट लैंग्वेजेस हैं, डिफरेंट रिलीजन है, डिफरेंट कास्ट है हमारी कंट्री में, बट तब भी लोगों में कॉन्फ्लिक्ट्स नहीं हो रहे हैं, लड़ाइयाँ नहीं हो रही हैं, क्योंकि सभी लोगों को इक्वल राइट दिए जा रहे हैं, सबके ओपिनियन देखे जा रहे हैं। हमारी कंट्री में सब लोग एक होकर रहते हैं बिकॉज ऑफ Democracy, क्योंकि ये अच्छे से डील करता है सभी डिफरेंसेस, जितने भी डिफरेंट डिफरेंट पीपल हैं, लैंग्वेजेस हैं, इन सबके कॉन्फ्लिक्ट्स को होने ही नहीं देता, सबको इक्वल राइट देता है। Democracy का फोर्थ एडवांटेज है democracy enhances the dignity of citizens. सभी सिटीजन्स को रिस्पेक्ट मिलती है, उनकी इज्जत होती है, क्योंकि पॉलिटिकल इक्वालिटी जो है सभी को इक्वल राइट मिलता है, चाहे कोई पुअर हो, चाहे रिच हो, चाहे एजुकेटेड हो, चाहे अनएजुकेटेड पर्सन हो। फाइनली हम फिफ्थ एडवांटेज देखते हैं Democracy का। इसमें बोला गया है democracy is better than other forms of government because it allows us to correct its own mistakes. It means democracy वाली गवर्नमेंट में हम अपनी मिस्टेक को करेक्ट कर सकते हैं। वैसे तो गवर्नमेंट चाहे डेमोक्रेटिक हो या नॉन डेमोक्रेटिक हो, दोनों में ही मिस्टेक हो सकती हैं, बट जो Democracy वाली गवर्नमेंट होती है ना, वहाँ पर ज़्यादा टाइम तक मिस्टेक छुप नहीं सकती, क्योंकि पीपल्स को राइट होता है, पीपल ही शोर मचाने लग जाते हैं अगर कुछ गलत होता है देखते हैं तो, या फिर मीडिया में हाईलाइट हो जाता है अगर कोई भी गवर्नमेंट गलत कर रही है तो। तो इस वजह से या तो रूलर अपने डिसीजन चेंज कर देता है या फिर उस रूलर को ही चेंज होना पड़ता है, लोग वोट ही नहीं देते हैं उसे next time. Due to this reason democratic government is better than other form of government. अब समझ में आया किट्टी बेटा तुम्हें कि why democracy is considered the best form of government. इसी बात पे हम थोड़ी और नॉलेज ले लेते हैं। ब्रॉडर मीनिंग्स ऑफ Democracy, इसमें बताया गया है कि रिप्रेजेंटेटिव Democracy होती है आज के टाइम पर। रिप्रेजेंटेटिव Democracy बोले तो पीपल्स वोट देते हैं, किसी भी एक पर्सन को इलेक्ट करते हैं जिससे कि वो पर्सन उनके बिहाफ पे सारे डिसीजंस ले। तो मेजोरिटी ऑफ पीपल्स, ज़्यादातर पीपल्स जिसे वोट देंगे वही जीत के आएगा। अब जो जीतेगा, जो विनर होगा, उसे क्या बना जाएगा? रिप्रेजेंटेटिव। अब यहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि वो लोगों के बिहाफ पे सारे डिसीजंस लेगा, क्योंकि सभी लोग एक साथ तो डायरेक्टली रूल नहीं कर सकते हैं, तो उन्हें अपना कोई एक रिप्रेजेंटेटिव चूज करना पड़ेगा ना, एक लीडर चूज करना पड़ेगा। तो इसलिए बोला जाता है इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव। और इस टाइप की फॉर्म ऑफ Democracy को बोलते हैं रिप्रेजेंटेटिव Democracy. Democracy को हम अपनी स्फीयर ऑफ लाइफ में भी अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि आप अपनी फैमिली का ही एग्जाम्पल ले लो। अगर आपकी फैमिली डेमोक्रेटिक फैमिली है तो वहाँ पे सारे डिसीजंस सबके व्यूज़ को देख के लिए जाएंगे, सबसे पूछा जाएगा और सब लोग एक साथ बैठ कर डिसीजंस लेंगे। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको किस टाइप की गवर्नमेंट पसंद है, Democracy, डिक्टेटरशिप या फिर मोनार्की। किट्टी और चिट्टी, अब चलो इंडिया, बहुत हो गया वर्ल्ड टूर। देखा, अपनी इंडिया ही सबसे बेस्ट है क्योंकि यहाँ पे है Democracy. ये थी इस चैप्टर की शॉर्ट स्टोरी। अब हम इसे पढ़ेंगे डिटेल में।
What is democracy? Why democracy? Democracy होता क्या है और क्यों होता है? इस चैप्टर में हम देखेंगे कि Democracy होता क्या है और इसके फीचर्स क्या होते हैं और डेमोक्रेटिक और नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में क्या डिफरेंस होता है। चैप्टर के एंड में हमें कुछ ऑब्जेक्टिव बताए गए हैं Democracy के और हम ये देखेंगे कि Democracy और कंट्रीज में कैसे एक्सपेंड हो रहा है और क्यों ज़रूरी है Democracy हर कंट्री में। और सेकंड बिग क्वेश्चन कि और गवर्नमेंट से डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट क्यों बेटर है, ये भी हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो let's move on next page. What is democracy? हमने अभी टू टाइप की गवर्नमेंट देखी, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट और non democratic government. Why define democracy? अब Democracy को क्यों डिफाइन करना पड़ता है? तो मैरी अपनी टीचर से पूछ रही है, मटिल्डा से, कि मैम हमें डेफिनेशन की क्यों ज़रूरत पड़ती है? मैरी बोलती है ma'am I don't like this idea, हम पहले Democracy पे डिस्कस करें, फिर उसका मीनिंग निकालें, तब जाके उसे अप्रोच करें, ये तो टाइम वेस्ट हो गया ना एक तरीके से। तो उसकी मैम बोलती है देखो तुम्हें पेन का पता है, रेन का पता है क्या होता है, लव का पता होता है, लेकिन इसकी डेफिनेशन की ज़रूरत है क्या तुम्हें, तुम बताओ। तो बोलती है कि नहीं मैम, तभी तो ये डेफिनेशन होती क्यों है, क्यों ज़रूरत पड़ती है हमें डेफिनेशन की। तो उसकी मैम बोलती है जब हम रेन की बात करते हैं और रेन को अगर हम डिफरेंट पर्पस के लिए यूज़ कर रहे हैं तो उसे हमें डिफाइन करना पड़ेगा। जैसे क्लाउड बर्स्ट के लिए या फिर डीजल के लिए अगर हम यूज़ कर रहे हैं तो हमें उसकी डेफिनेशन बतानी पड़ेगी। तो यहाँ पर डिफरेंट पर्पस यूज़ हो रहा है ना रेन का, तो ऐसे ही Democracy का भी डिफरेंट डिफरेंट पर्पस के लिए काम आती है, तो हमें इसलिए इसको डिफाइन करना पड़ता है। इतने में ही क्लास में से एक और स्टूडेंट जिसका नाम है रिबैंक, तो ये बोलता है कि मैम हमें डेफिनेशन की क्यों ज़रूरत पड़ती है, अब्राहम लिंकन ने तो पहले ही डिफाइन किया हुआ है Democracy को कि democracy is the government of the people, by the people and for the people. और मेघालय में तो यही डेफिनेशन को अप्लाई होता है, सब लोगों ने इसी डेफिनेशन को एक्सेप्ट किया हुआ है, तो हमें इसको चेंज करने की क्यों ज़रूरत पड़ गई। फिर मैम बोलती हैं कि मैं इस डेफिनेशन को चेंज करने की बात नहीं कर रही हूँ, ये डेफिनेशन तो बहुत सुंदर है, मैं ये बोलना चाह रही हूँ कि जो भी डेफिनेशन है उसको हमें थिंक करना चाहिए, सोचना चाहिए। अगर हमें वो चीज़ समझ आ रही है तभी तो हम वो चीज़ एक्सेप्ट करेंगे, ये सोच के थोड़ी ना एक्सेप्ट करेंगे कि ये फेमस है तो हमने इसको एक्सेप्ट कर लिया। फिर एक और स्टूडेंट जिसका नाम है योलांडा, तो वो बोलता है कि मैम देखिए मैं कुछ सजेस्ट करना चाहता हूँ, ये जो Democracy वर्ड है ना, ये ग्रीक वर्ड है डेमोक्रेटिया, यहाँ से आया है ये। डेमोस मीन्स पीपल और क्रेटिया means rule. Democracy is rule by the people, इसका मीनिंग तो ये हुआ है करेक्ट।
फिर मैम ने बोला कि ये डेफिनेशन हेल्पफुल तो है लेकिन ये हमेशा काम नहीं करेगी। जैसे कि कंप्यूटर, कंप्यूटर स्टार्टिंग में कंप्यूटिंग पर्पस के लिए आया था कि बहुत डिफिकल्ट मैथमेटिकल सम है तो उसको हम इससे सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन धीरे धीरे कर कर कंप्यूटर में राइटिंग, डिज़ाइनिंग और लोग म्यूज़िक भी लिसन करने लगे, सुनने लग गए और फिल्म्स भी देखने लग गए। तो वर्ड तो सेम ही रहता है लेकिन उसके मीनिंग है ना टाइम के साथ साथ चेंज होते रहते हैं। जैसे कि कंप्यूटर का हुआ कि पहले तो उसको स्टार्टिंग में कैलकुलेशन पर्पज से रखा गया था, अब उसमें इतने सारे काम होने लग गए, तो डेफिनेशन चेंज होगी ना कि अब हम उससे ये सारे काम भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से Democracy के साथ भी हुआ है। तो अ सिंपल डेफिनेशन, अब हमने ये तो देख लिया कि Democracy की जो सिंपल डेफिनेशन होती है उसे हमें और आगे एक्सपैंड करना पड़ता है, तब जाके हम क्लियरली समझ पाते हैं कि Democracy में और क्या-क्या चीज़ें ऐड हुई हैं। तो Democracy की हमें सिंपल डेफिनेशन तो पता ही है कि democracy is a form of government in which the rulers are elected by the people. किसी भी कंट्री का जो रूलर होता है वो अगर पीपल्स के थ्रू इलेक्ट हो रहा है, पीपल्स उसको इलेक्ट कर रहे हैं, तो इसका मतलब उस कंट्री में Democracy है, वहाँ की गवर्नमेंट डेमोक्रेटिक है। ये डेफिनेशन स्टार्टिंग पॉइंट के लिए बहुत यूज़फुल है क्योंकि इससे हमें पता चलता है कि डेमोक्रेटिक और नॉन डेमोक्रेटिक कंट्री में क्या डिफरेंस है। यहाँ पे एग्जाम्पल भी बताया गया है म्यांमार कंट्री का कि यहाँ पे आर्मी रूल होता था, यहाँ पे लोग इलेक्ट नहीं करते थे अपने रूलर को, जो भी आर्मी का हेड होता था वो ही बनता था वहाँ का रूलर। ऐसे ही चिली में पिनोशेट नाम का एक पर्सन था, उसको भी पीपल्स ने इलेक्ट नहीं किया था लेकिन वो रूल कर रहा था वहाँ पे। और सऊदी अरेबिया कंट्री में भी मोनार्की सिस्टम है। मोनार्की बोले तो किंग का रूल, राजा का बेटा ही राजा बनेगा। तो यहाँ पे भी पीपल इलेक्ट नहीं कर पाते थे अपने रूलर को, रॉयल फैमिली में जो भी बॉर्न होता था वही रूलर बनाया जाता था। अभी तक जो हमने Democracy की डेफिनेशन पढ़ी कि democracy is people's rule, people जहाँ पे रूल करते हैं वही Democracy होती है। तो इतनी छोटी सी डेफिनेशन ये पूरे फीचर्स को तो नहीं बता रही ना, तो हमें पूरे फीचर्स पता होने चाहिए ना, क्योंकि हमें क्या पता कौन सी गवर्नमेंट ऐसे प्रिटेंड कर रही है कि हमारे यहाँ तो Democracy है और पता लगा वहाँ पे Democracy है ही नहीं। तो इसलिए हमें प्रॉपर इसके फीचर्स पता होने चाहिए जिससे कि हम अच्छे से पता लगा सकें कि Democracy के लिए क्या-क्या कंडीशंस अप्लाई होती हैं। Features of democracy. अभी तक हमने सिंपल डेफिनेशन पढ़ी है Democracy की कि democracy is a form of government in which the rulers are elected by the people. अब इस डेफिनेशन में ना जो रूलर है वो कौन है, और जो भी पर्सन इलेक्ट होता है, जो भी ऑफिशियल इलेक्ट होता है गवर्नमेंट के लिए Democracy में, वो कैसे काम करता है, कैसे डिसीजन लेता है, और जो नॉन इलेक्टेड ऑफिशियल हैं उनको इलेक्ट नहीं किया जाता वो लोग कैसे काम करते हैं, और किस टाइप के इलेक्शन होते हैं डेमोक्रेटिक इलेक्शन में, और क्या-क्या कंडीशन फुलफिल करनी पड़ती है इलेक्शंस के लिए, और कौन से पीपल होते हैं जो इलेक्ट करते हैं रूलर को, क्या सभी सिटीजन्स को ये राइट मिलता है, फाइनली किस टाइप की गवर्नमेंट फॉर्म होती है Democracy में, क्या जो इलेक्टेड रूलर होता है वो अपनी मनमानी करता है, जो उसे मन करता है वो करता है, या फिर कुछ लिमिट्स होती हैं उसके लिए, और क्या Democracy में सिटीजन्स के राइट की रिस्पेक्ट होती है या नहीं होती है, क्या ये नेसेसरी है Democracy के लिए। तो ये सारे क्वेश्चन पुटअप होते हैं जब हम डेफिनेशन पढ़ते हैं Democracy की। इन सभी क्वेश्चन का आंसर हम एग्जाम्पल के थ्रू देखेंगे। Major decisions by elected leader. अक्टूबर 1999 में पाकिस्तान में एक मिलिट्री का हेड था जिसका नाम था जनरल परवेज मुशर्रफ। इसने मिलिट्री कूप कर दिया, मतलब अपनी मिलिट्री की हेल्प से वहाँ के जो इलेक्टेड गवर्नमेंट थी उसको हटा दिया और खुद को बोला कि मैं आज से चीफ एग्जीक्यूटिव हूँ। बाद में इसने अपना डेजिग्नेशन चेंज करके खुद को प्रेसिडेंट बताया। 2002 में एक रेफरेंडम हुआ। रेफरेंडम बोले तो वोटिंग टाइप सिस्टम, लोगों से वोट करवाया गया कि आने वाले 5 सालों में किसको प्रेसिडेंट बनाया जाए। तो यही जीते थे, इन्हीं को ही प्रेसिडेंट बनाया गया था आगे 5 ईयर के लिए। बट जो पाकिस्तानी मीडिया थे, ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन के लोग थे, Democracy एक्टिविस्ट थे, उन्होंने बोला कि जो रेफरेंडम आप लोगों ने किया है ना, ये बहुत गलत तरीके से किया है, माल प्रैक्टिस और फ्रॉड के बेसिस पे हुआ है। लोग तो एग्री है ही नहीं, लोग तो बनाना ही नहीं चाहते इन्हें प्रेसिडेंट। तो यहाँ पर ये पूरी चीज़ें फ्रॉड तरीके से हुई हैं। इस प्रेसिडेंट ने अगस्त 2002 में एक लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर किया। अब इस ऑर्डर के हिसाब से जो कॉन्स्टिट्यूशन था ना, उसमें अमेंड कर सकते हैं, मतलब कि चेंजेस ला सकते हैं। तो काफ़ी सारे चेंजेस आए और इस ऑर्डर के अकॉर्डिंग नेशनल और जो प्रोविंशियल असेंबली थी, जैसे कि हमारी कंट्री में लोकसभा और राज्यसभा होती है, तो उसको ये डिसमिस कर सकते थे। अब इनके हाथ में इतनी पावर आ गई थी। और जो सिविलियन कैबिनेट था ना, उस पर भी ये सुपरवाइज कर रहे थे, उस पर भी कब्जा कर लिया था, क्योंकि जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल थे वो सारे मिलिट्री के लोग थे। अब जो मिलिट्री के लोग थे ना, तो वो बाकी के जो और इलेक्टेड पीपल थे और जो नॉर्मल पीपल थे, उन लोगों पे अपना हक जमाने लग गए। सिविलियन कैबिनेट पे पूरा पूरा अपना राज जमा लिया इन्होंने। इस लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर के बाद भी इलेक्शंस होते थे नेशनल और प्रोविंशियल असेंबलीज में, लेकिन जो भी पर्सन इलेक्ट होता था ना, उसके हाथ में कोई पावर ही नहीं थी। सारी पावर मिलिट्री ऑफिसर्स के हाथ में थी और जनरल परवेज मुशर्रफ के हाथ में।
बहुत सारे रीजंस हैं कि पाकिस्तान में क्यों नहीं हुई Democracy. क्या आप बोल सकते हैं कि पाकिस्तान में जो भी रूलर इलेक्ट हुआ था उसको पीपल ने करा था? नहीं, बिल्कुल नहीं, वो तो फ्रॉड तरीके से हुआ था जो भी हुआ था। लेकिन कुछ जो इलेक्टेड पीपल होते थे नेशनल और प्रोविंशियल असेंबली में, उनकी बेचारों की तो कोई मानता ही नहीं था, कोई चलती ही नहीं थी, क्योंकि सारी पावर जो थी वो जनरल मुशर्रफ के हाथ में थी, जो वो बोलते थे वही होता था। तो ऐसा ही काफ़ी सारी कंट्रीज़ में डिक्टेटरशिप और मोनार्कीज होता है। तो ऐसा काफ़ी सारी कंट्रीज़ में भी होता है कि फॉर्मली एक इलेक्टेड पार्लियामेंट दिखाई जाती है कि हाँ, इस पार्लियामेंट में जितने भी पीपल्स हैं वो इलेक्ट कर कर आए हैं, लेकिन रियल पावर तो किसी और के हाथ में ही होती है जिसे पीपल ने इलेक्ट भी नहीं किया होता है। इसीलिए इसको हम पीपल रूल नहीं बोलेंगे। तो फर्स्ट फीचर जो है ना हमारा Democracy का है, in a democracy the final decision making power must rest with those elected by the people. It means किसी भी कंट्री में अगर Democracy है तो वहाँ का जो फाइनल डिसीजन होगा ना, जो भी पावर होगी वो उस पर्सन के हाथ में होगी जिसको पीपल ने इलेक्ट किया है। Free and fair electoral competition. अब हम चाइना में देखते हैं कि चाइना में कैसे इलेक्शन होते हैं। चाइना में हमेशा फाइव इयर्स में इलेक्शन होते हैं और यहाँ की जो पार्लियामेंट है उसका नाम है यांग याओ रेंग नीम दाई ब्याओ दाओई या फिर नेशनल पीपल्स कांग्रेस बोलते हैं। नेशनल पीपल कांग्रेस की जो पार्लियामेंट होती है इसके हाथ में पावर होती है कि किसी को भी प्रेसिडेंट अपॉइंट कर सकते हैं पूरे कंट्री में से। तो यहाँ पे जो मेंबर्स आते हैं वो थ्री थाउजेंड मेंबर्स होते हैं जो पूरे चाइना से इलेक्ट किए जाते हैं। कुछ जो मेंबर्स होते हैं वो आर्मी के थ्रू भी इलेक्ट होते हैं। और यहाँ का जो इलेक्शन होता है ना, उसको उसमें पार्टिसिपेट लेने के लिए कैंडिडेट को पहले कम्युनिस्ट पार्टी से अप्रूवल लेनी पड़ती है। यहाँ पर एक ही सिंगल पार्टी है, चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी। जैसे कि हमारे इंडिया में दो है ना, जैसे बीजेपी हो गया, कांग्रेस हो गया, और भी काफ़ी सारी पार्टीज हो गई, लेकिन चाइना में ऐसा नहीं है। चाइना में ओनली वन ही पार्टी है, चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी। अब इसी में ही एट स्मॉल पार्टीज हैं छोटी-छोटी, वो आपस में इलेक्शन लड़ती रहती हैं और उसमें से ही विनर बोल देते हैं कि ये विनर है, ये प्रेसिडेंट बन गया है, लेकिन पार्टी हमेशा एक ही रहती है यहाँ पर। अब हम देखते हैं मैक्सिको की स्टोरी। नाइनटीन थर्टी से जब से इंडिपेंडेंट हुआ है मैक्सिको, तब से एवरी सिक्स ईयर में इलेक्शन हुए हैं यहाँ पर प्रेसिडेंट के लिए, और यहाँ पे कोई भी मिलिट्री या डिक्टेटर रूल नहीं है। बट टू थाउजेंड से एवरी इलेक्शन में एक ही पार्टी जीतती हुई आई है जिसका नाम है P R I, institutional revolutionary party. P R I किसी और पार्टी को जीतने ही नहीं देती थी। वो बहुत सारी डर्टी ट्रिक्स यूज़ करती थी इलेक्शन जीतने के लिए। जैसे कि जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयड होते थे उनको बोला जाता था कि हमारी पार्टी की मीटिंग अटेंड करो, और गवर्नमेंट स्कूल में बोला जाता था टीचर्स को कि पेरेंट्स को फोर्स करो कि वो लोग हमें ही वोट दें। और मीडिया में ये बोला जाता था कि आपको ऑपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज का कुछ दिखाना ही नहीं है, बस हमारा ही सब कुछ दिखाओ, उन्हें तो बस तुम क्रिटिसाइज ही करो।
समटाइम्स जो पोलिंग बूथ होते थे उनको शिफ्ट किया जाता था एक जगह से दूसरी जगह पर लास्ट मिनट पे ही, जिससे कि लोगों को डिफ़िकल्टी होती थी वोट देने में। और पीआरआई तो बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करती थी कैंपेनिंग में कैंडिडेट्स के। ये जो भी मैंने हाईलाइट किए सारा इंपॉर्टेंट है, इसको आप पॉइंट वाइज लिख सकते हो। इस वजह से मैंने डिफरेंट डिफरेंट कलर से इसको हाईलाइट किया है। अगर एग्जाम में मैक्सिको का कुछ भी क्वेश्चन आता है तो एक्सप्लेन करने के लिए तो आप ये पॉइंट्स में लिख सकते हो। अच्छा ये बताओ कि ये जो हमने अभी एग्जाम्पल देखे हैं, क्या यहाँ पे जो रूलर हैं वो पीपल इलेक्ट कर रहे हैं रूलर को? बिल्कुल भी नहीं, ऐसा तो नहीं है बिल्कुल भी। चाइना में तो ओनली एक ही पार्टी है, एक ही पार्टी के अंदर छोटी-छोटी पार्टी हैं, वो ही आपस में लड़ती रहती हैं। तो पीपल्स के पास तो कोई चॉइस ही नहीं है ना। ऐसे ही मैक्सिकन के एग्जाम्पल हमने देखा कि वहाँ पे भी ओनली एक ही पार्टी जीतती आ रही है, वो भी गलत तरीके से। तो यहाँ पर लोगों के लिए चॉइस ही नहीं है, कोई फेयर इलेक्शन ही नहीं हो रहा है यहाँ पर। इसीलिए हमने सेकंड फीचर ऐड किया है Democracy में, जिससे कि जो इलेक्शन होते हैं ना वो पीपल को एक रियल चॉइस दे कि लोगों के पास चॉइस हो पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए, कि बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टी होनी चाहिए, जिससे कि लोग अगर सेटिस्फाई नहीं है एक पॉलिटिकल पार्टी से तो वो नेक्स्ट टाइम किसी और पॉलिटिकल पार्टी को वोट दे सके। तो यहाँ पर ये प्रॉपर डेफिनेशन बताई गई है, a democracy must be based on a free and fair election where those currently in power have a fair chance of losing. It means कि Democracy में फ्री और फेयर इलेक्शन होने चाहिए। जो भी करेंटली पावर में है पर्सन, उसको डर होना चाहिए कि अगर मैंने ढंग से काम नहीं किया तो मैं लूज़ कर दूँगा, मैं अपनी पावर को लूज़ कर दूँगा। और हमारे पास काफ़ी सारे ऑप्शन भी होने चाहिए, काफ़ी सारी पार्टीज होनी चाहिए, जिससे कि अगर कोई एक पर्सन काम नहीं कर रहा है अच्छे से तो नेक्स्ट टाइम हम किसी और को वोट दे सके। One person one vote one value. अभी तक हमने देखा कि लोगों ने कैसे स्ट्रगल किया है Democracy के लिए, और जो Democracy है वो लिंक्ड है यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज से, कि जिस भी कंट्री में Democracy होगी उसमें यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज तो होना ही चाहिए। यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज मीन्स कि जो भी पर्सन 18 इयर्स के अबव है उसको राइट होना चाहिए वोट देने का। तो ये प्रिंसिपल है ना पूरे वर्ल्ड में तो लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया, लेकिन कहीं-कहीं पे अब भी, भी मना किया जाता है इक्वल राइट टू वोट के लिए कि सभी को अधिकार नहीं होना चाहिए। जैसे कि 2015 में सऊदी अरेबिया में वीमेंस को राइट नहीं होता था वोट देने का। ऐसे ही एस्टोनिया में जो सिटीजनशिप रूल थे ना उसकी वजह से रशियन माइनॉरिटी को इतनी डिफिकल्टी होती थी वोट देने में। और फिजी में भी कुछ ऐसा ही था कि जो इंडिजीनियस फिजी के पीपल्स थे उनको ज़्यादा वैल्यू दी जाती थी कंपेयर देन इंडियन फिजियन के।
जबकि Democracy का फंडामेंटल प्रिंसिपल मतलब बेसिक प्रिंसिपल पॉलिटिकल इक्वालिटी है कि सभी को इक्वालिटी मिलनी चाहिए। तो Democracy का थर्ड फीचर बोलता है कि in a democracy each adult citizen must have one vote and each vote must have one value. हर एक सिटीजन को एक वोट देने का अधिकार है और उस एक वोट की वैल्यू एक ही होगी। Now we will move on the next page. Rule of law and respect for rights. Zimbabwe को इंडिपेंडेंस मिली थी, आज़ादी मिली थी ब्रिटिशर से, वाइट माइनॉरिटी से 1980 में। उसके बाद से कंट्री में एक पार्टी थी जिसका नाम था Z A N U P F। तब से ये पार्टी जीतती हुई आई है और इसके लीडर्स है रॉबर्ट मुगाबे। इलेक्शन तो यहाँ पर होते ही थे हमेशा, लेकिन हमेशा यही पार्टी जीतती थी। जो प्रेसिडेंट थे मुगाबे वो पॉपुलर तो थे, लेकिन वो अनफेयर प्रैक्टिस को फॉलो करते थे इलेक्शन में। जैसे कि जो उनकी गवर्नमेंट थी वो कॉन्स्टिट्यूशन को ये बहुत बार चेंज करती थी, जिससे कि उनकी पावर इंक्रीज हो सके और अकाउंटेबल लेस हो सके। तो जो ऑपोजिशन पार्टी थी उसके वर्कर्स थे, उन्हें भी ये लोग परेशान करते थे, उनकी मीटिंग को ही डिस्टर्ब करने की कोशिश करते थे। पब्लिक प्रोटेस्ट होते थे, डेमोन्स्ट्रेशन होते थे अगर इन लोगों के अगेंस्ट, तो उसको इलीगल बता दिया जाता था। और काफ़ी सारे लॉज भी बनाए गए थे जिससे कि प्रेसिडेंट को क्रिटिसाइज नहीं किया जा सके। और टेलीविज़न, रेडियो ये सब भी कंट्रोल किए जाते थे गवर्नमेंट के द्वारा कि कोई भी गवर्नमेंट के खिलाफ कुछ नहीं बोल सके। तो जो टेलीविज़न और रेडियो थे ना, उस पर गवर्नमेंट का जो रूलिंग पार्टी होती थी ना, उसी का ही वर्जन दिखाया जाता था, उनकी एडवांटेज अच्छाइयाँ दिखाई जाती थी। अगर कोई इंडिपेंडेंट न्यूज़पेपर वाला भी होता था ना, तो उसको भी मना किया जाता था कि आप गवर्नमेंट के अगेंस्ट कुछ भी नहीं लिखोगे। जर्नलिस्ट को साफ-साफ ये बोला जाता था। और गवर्नमेंट है ना, कोर्ट के जजमेंट को भी इग्नोर करती थी अगर कुछ भी उनके अगेंस्ट में है तो, और जज को भी प्रेशराइज किया जाता था। बट इन सब के होने के भी बावजूद 2017 में मुगाबे को हटा दिया गया। जिम्बाब्वे के एग्जाम्पल से हमें ये पता लगता है कि किसी भी रूलर को पॉपुलर होना सफिशिएंट नहीं है Democracy में। हो सकता है कि जो पॉपुलर गवर्नमेंट है वो अनडेमोक्रेटिक हो और जो पॉपुलर लीडर है वो ऑटोक्रेटिक हो। ऑटोक्रेटिक बोले तो जो भी लीडर जिसके हाथ में सारा कंट्रोल है वो अपने अकॉर्डिंग काम करे, अपनी चलाए, तो उसे बोलते हैं हम ऑटोक्रेटिक। अगर हमें Democracy लानी है अपनी कंट्री में तो हमें इलेक्शन के टाइम पे ये देखना पड़ेगा कि इलेक्शन से पहले और इलेक्शन के बाद क्या हो रहा है। और जो पॉलिटिकल ऑपोजिशन में पार्टी है ना, जो ऑपोजिशन वाली पार्टी है, उसको भी पूरा पूरा राइट देना चाहिए जिससे कि वो भी अपनी बातें रख सके इलेक्शन से पहले। और सिटीजन्स के जो बेसिक राइट्स है ना, उसकी भी रिस्पेक्ट हो, जिससे कि जो सिटीज़न है वो free to think, freely think कर सके, सोच सके, अपने ओपिनियन बता सके, एक्सप्रेस कर सके पब्लिक में, और एसोसिएशन बना सके, प्रोटेस्ट कर सके और भी काफ़ी सारे पॉलिटिकल एक्शन ले सके।
कानून के लिए सभी लोग इक्वल होने चाहिए और जो भी राइट है उन्हें प्रोटेक्ट करना चाहिए बाय इंडिपेंडेंट जुडिशरी के थ्रू। मतलब कि जुडिशरी जो है वो सभी लोगों के राइट को प्रोटेक्ट कर सके और सभी लोग उनके ऑर्डर को भी ओबे करें, माने उनके ऑर्डर को। कुछ कंडीशंस है जो गवर्नमेंट पे अप्लाई होती हैं इलेक्शन के बाद, जैसे कि जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है वो ऐसा नहीं है कि वो कुछ भी करेगी क्योंकि वो भैया जीत गई है इलेक्शन, नहीं, उन्हें रिस्पेक्ट करना पड़ेगा बेसिक रूल्स को और रिस्पेक्ट करना पड़ेगा माइनॉरिटीज़ को भी, और हर जो भी मेजर डिसीजन लिया जाएगा वो कंसल्टेशन से लिया जाएगा, सबकी कंसल्टेशन लेनी पड़ेगी। और हर ऑफिस बियरर जो भी जीत के आया है उसको राइट्स मिले हैं और उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और ये सब कुछ कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है और लॉज में लिखा हुआ है। और ये सब कुछ अकाउंटेबल है पीपल के लिए ही नहीं, इंडिपेंडेंट ऑफिशियल्स के लिए भी। इसके बारे में हम और चैप्टर 4 में पढ़ेंगे। तो जो फोर्थ और फाइनल फीचर है ना Democracy का, उसमें यही बताया गया है कि जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है ना वो एक लिमिट में काम करती है और ये लिमिट सेट की गई है कॉन्स्टिट्यूशन, लॉ और सिटीजन्स राइट्स के अकॉर्डिंग। समरी डेफिनेशन, अभी तक हमने जो भी पढ़ा है उसको इसमें समराइज किया गया है। जैसे कि हमने स्टार्टिंग में Democracy की डेफिनेशन देखी थी, लेकिन इस डेफिनेशन में कीवर्ड्स को एक्सप्लेन ही नहीं किया गया है। तो कीवर्ड्स को एक्सप्लेन करने के लिए हमने 4 फीचर्स देखे थे। जैसे कि फर्स्ट फीचर था कि जो भी रूलर इलेक्ट होकर आता है ना वो मेजर डिसीजन लेगा, बड़े-बड़े डिसीजन लेगा। और जो इलेक्शन है वो एक चॉइस देता है, वो फेयर अपॉर्चुनिटीज देता है पीपल को, जिससे कि वो अपने करंट रूलर को जो एट प्रेजेंट रूल कर रहा है पर्सन, उसको चेंज कर सके। और इस चॉइस की अपॉर्चुनिटी सभी लोगों को अवेलेबल होती है इक्वल बेसिस पे। और ऐसा नहीं है कि जो भी गवर्नमेंट रूल कर रही है वो अपनी मनमानी करेगी, उसके लिए भी एक लिमिटेड रूल्स रख दिए गए हैं कॉन्स्टिट्यूशन और सिटीजन्स राइट के अकॉर्डिंग। Why Democracy? अब Democracy क्यों है ये हम देखेंगे। इसके हम मेरिट्स डीमेरिट्स देखेंगे। मेरिट्स मतलब जो एडवांटेजेस होती हैं, जो भी अच्छाइयाँ होती है Democracy की। तो पहले हम देखते हैं डीमेरिट्स मतलब जो डिसएडवांटेजेस है। तो आर्ग्यूमेंट अगेंस्ट Democracy. Democracy में लीडर्स चेंज होते रहते हैं, इस वजह से इंस्टेबिलिटी बनी रहती है। और Democracy में पावर प्ले और पॉलिटिकल कंपटीशन बहुत होता है, इस वजह से मोरालिटी होती ही नहीं है। मोरालिटी बोले तो क्या राइट है, क्या रॉन्ग है, क्या गुड है, क्या बैड है, इसके बारे में तो कोई सोचता ही नहीं है, बस अपने कंपटीशन में ही लगे रहते हैं। और Democracy में काफ़ी लोगों से कंसल्ट किया जाता है, इस वजह से काफ़ी सारे जो डिसीजंस होते हैं वो डिले हो जाते हैं। और जो इलेक्टेड लीडर है ना, उसे ये भी नहीं पता होता कि लोगों का बेस्ट इंटरेस्ट किसमें है, तो इस वजह से वो बैड डिसीजन ले लेता है। Democracy में बहुत ज़्यादा करप्शन भी होता है इलेक्टोरल कंपटीशन की वजह से। और जो ऑर्डिनरी पीपल होते हैं ना, आम लोग होते हैं, आम जनता होती है, उनको तो पता ही नहीं होता कि उनके लिए क्या अच्छा है, वो डिसाइड ही नहीं कर पाते हैं।
क्या आपके माइंड में भी कोई आर्ग्यूमेंट आता है Democracy के अगेंस्ट? Democracy कोई मैजिकल सॉल्यूशन तो है नहीं सारी प्रॉब्लम्स का, क्योंकि इसने कोई पॉवर्टी एंड नहीं करी है। अपनी कंट्री का ही एग्जाम्पल ले लो, हमारे यहाँ भी पॉवर्टी एंड नहीं हुई है, गरीबी अभी भी नहीं हटी है। Democracy की जो गवर्नमेंट होती है वो ये तो इंश्योर करती है कि हाँ जो पीपल्स हैं वो खुद से वोट देंगे, वो खुद के डिसीजंस लेंगे, लेकिन क्या ये गारंटी है कि वो जो डिसीजन ले रहे हैं वो ठीक है? पीपल्स मिस्टेक भी तो कर सकते हैं, क्या पता वो बैड डिसीजन ले ले, और जो भी डिसीजन लिया जाता है उस पर डिले होता है क्योंकि इसमें पीपल्स का इन्वॉल्वमेंट होता है। और Democracy में फ्रीक्वेंट चेंजेस होते हैं लीडरशिप के, मतलब कि आज एक लीडर आया तो फाइव ईयर बाद वो दूसरा लीडर चेंज हो गया, तो ऐसे चेंज होते रहते हैं लीडर, इस वजह से इंस्टेबिलिटी भी रहती है और जो बिग डिसीजन है वो अच्छे से नहीं ले पाते हैं, गवर्नमेंट एफिशिएंसी भी नहीं रहती है। इन सभी आर्ग्यूमेंट से हमें ये लगता है कि जैसे Democracy जो है ना वो एक आइडियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट नहीं है, बट रियल लाइफ में देखा जाए तो Democracy को ना किसी और फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट से बेटर माना जाता है। अब क्यों बेटर माना जाता है वो हम देखते हैं। आर्गुमेंट्स फॉर Democracy. अब इसमें हम एडवांटेजेस पढ़ेंगे Democracy के। चाइना में फैमिन आया था 1958 से 1961 तक और ये वर्ल्ड का सबसे वर्स्ट फैमिन था। भुखमरी की वजह से थ्री करोड़ पीपल की डेथ हो गई थी यहाँ पर। उस टाइम पर इंडिया की भी इकोनॉमिक कंडीशन ठीक नहीं थी चाइना से, तब भी इंडिया में कोई फैमिन नहीं था, कोई भुखमरी नहीं थी जैसे कि चाइना में थी। इकोनॉमिस्ट सोचते हैं कि ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि दोनों कंट्री की अलग-अलग डिफरेंट गवर्नमेंट पॉलिसीज थी। इंडिया में Democracy है, इस वजह से इंडियन गवर्नमेंट को रिस्पॉन्ड करना पड़ता है अगर फूड की स्कैरिसिटी कमी हो जाती है तो, और चाइना गवर्नमेंट में ऐसा नहीं है। इसी वजह से जो डेमोक्रेटिक कंट्री होती है ना उसमें लार्ज स्केल में फैमिन देखने को नहीं मिलता। अगर चाइना में भी मल्टी पार्टी इलेक्शन होता और ऑपोजिशन पार्टी को भी अपॉर्चुनिटी मिलती और प्रेस फ्री होता, मतलब वो लोग क्रिटिसाइज कर सकते गवर्नमेंट को, प्रेस जो है, जो मीडिया है, तो शायद इतने लोग नहीं मरते फैमिन से। इस एग्जाम्पल से पता लगता है कि क्यों Democracy best form of government है। Democracy जो है वो किसी और गवर्नमेंट से ज़्यादा इसलिए अच्छी है क्योंकि वो पीपल की नीड को, पीपल की ज़रूरतों को देख रहे हैं, उनको रिस्पॉन्ड कर रहे हैं। और जो नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है ना वो रिस्पॉन्ड तो करती है पीपल की नीड को, लेकिन ये रूलर पे डिपेंड करता है। जो भी पर्सन रूल कर रहा है ना वहाँ पे, वो अपने अकॉर्डिंग करेगा, वो पीपल के विशेस को नहीं देखेगा। लेकिन Democracy में तो ऐसा नहीं है, वहाँ पे तो पीपल्स की नीड देखी जाती है, जो रूलर होता है वो पीपल की नीड्स देखता है। और जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होती है ना वो एक बेटर गवर्नमेंट इसलिए है क्योंकि ये more accountable form of government है। अकाउंटेबल बोले तो गवर्नमेंट को जवाब देना पड़ता है पब्लिक को कि वो क्या कर रही है लोगों के लिए, कैसे डिसीजंस ले रही है।
और भी रीजंस हैं कि Democracy क्यों बेटर डिसीजन लेती है किसी भी नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के कंपैरिजन में, क्योंकि जो Democracy है ना उसमें कंसल्टेशन और डिस्कशन होता है। कोई भी डिसीजन लेते हैं तो उस पर पहले डिस्कशन होता है, बहुत सारे लोग होते हैं, मीटिंग करते हैं, तब जाके कोई डिसीजन लिया जाता है। क्योंकि ज़्यादा लोग होंगे तो मिस्टेक्स कम होगी, हर कोई पॉइंट आउट कर देगा अगर कोई भी मिस्टेक होगी तो। ये टाइम तो लेता है डिसीजन, लेकिन यहाँ पर इरिस्पॉन्सिबल डिसीजन नहीं होते। जो भी डिसीजन होता है वो बहुत अच्छे से लिया जाता है। ये तो एडवांटेज है Democracy की कि Democracy इम्प्रूव करती है डिसीजन मेकिंग की क्वालिटी को। इसी एडवांटेज से हमारा थर्ड एडवांटेज भी रिलेट करता है। अब थर्ड आर्ग्यूमेंट देखते हैं हम कि Democracy provides a method to deal with differences and conflicts. इस आर्ग्यूमेंट में डिफरेंसेस का मतलब है कि जो सोसाइटी में पीपल रहते हैं उनके डिफरेंट ओपिनियन होते हैं, डिफरेंट इंटरेस्ट होता है। जैसे कि अपनी कंट्री के एग्जाम्पल ले लो, हमारे यहाँ पे सोशल डाइवर्सिटी है, पीपल्स जो हैं डिफरेंट रीजन के हैं, डिफरेंट लैंग्वेज स्पीक करते हैं, बोलते हैं, डिफरेंट रिलीजन है लोगों के, डिफरेंट कास्ट है। तो अब ऐसे में ना क्लैशेस होंगे, क्योंकि लोग बोलेंगे कि हमारा रिलीजन अच्छा है, हमारा रिलीजन अच्छा है, तो कॉन्फ्लिक्ट्स भी बढ़ेंगे। तो इसलिए जो Democracy होती है ना वो सबके ओपिनियन को रखती है। ऐसा नहीं है कि कोई एक ही पावरफुल है, ऐसा नहीं होता Democracy में। सबके ओपिनियन लिए जाते हैं और सबके अकॉर्डिंग एक पीसफुल सॉल्यूशन लिया जाता है। Democracy में कोई परमानेंट विनर भी नहीं होता है, ना ही कोई परमानेंट लूजर होता है। जो अच्छा काम करता है लोग उसी को वोट देते हैं। अगर आप अच्छा काम करोगे तो आप नेक्स्ट फाइव ईयर में आप ही को वोट दिया जाएगा। तो ये होता है Democracy में कि डिफरेंट ग्रुप के पीपल्स को सबको अपॉर्चुनिटी मिलती है और सब लोग पीसफुली होके रह पाते हैं, डाइवर्स कंट्री होते हुए भी, जैसे कि इंडिया है। Democracy ने हमारी कंट्री को एक करके रखा है। अभी हमने जो थ्री आर्ग्यूमेंट्स पढ़े हैं Democracy के, जो मैंने पर्पल कलर से भी हाईलाइट किया हुआ है, तो इसमें यही बताया है कि जो सोशल लाइफ कैसी होती है Democracy में और जो गवर्नमेंट है वो कैसे काम करती है। तो इतना ही इनफ नहीं है, हमें ये भी पता होना चाहिए कि जो Democracy है वो सिटीजन्स के लिए क्या कर रही है, ये मैटर करता है, ना कि गवर्नमेंट के लिए क्या कर रही है। अगर Democracy अच्छे डिसीजन नहीं ले पा रही है, अकाउंटेबल गवर्नमेंट नहीं है, तो भी ये किसी और फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट से बेटर है, क्योंकि Democracy एनहेंस करती है सिटीजन्स की डिग्निटी को। डिग्निटी बोले तो रिस्पेक्ट होती है सिटीज़न की, उनकी बातों को सुना जाता है और जो सिटीजन्स हैं, जो पीपल्स हैं, वो फ्रीली एक्सप्रेस कर सकते हैं अपने व्यूज़ को, और इक्वालिटी भी मिलती है सभी लोगों को, चाहे कोई पुअर हो या लीस्ट एजुकेटेड पर्सन हो, उसे इक्वल स्टेटस दिया जाता है रिच और एजुकेटेड पर्सन के।
इसमें एक तरीके से पीपल ही रूल करते हैं, क्योंकि अगर पीपल्स को कोई रूलर पसंद नहीं आ रहा है तो वो उसकी मिस्टेक को इम्प्रूव करने के लिए नेक्स्ट टाइम उसे वोट ही नहीं देंगे। तो Democracy एक बेटर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है किसी और गवर्नमेंट से कंपैरिजन में, क्योंकि ये अलाउ करते हैं हमें कि हम अपनी मिस्टेक को करेक्ट कर सकें। बट अगर नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को देखें तो वहाँ पर ये चीज़ नहीं मिलती है, वहाँ पर मिस्टेक को नहीं ठीक कर सकते हैं। तो Democracy में एक डिस्कशन होता है मिस्टेक्स के ऊपर, फिर उसे करेक्ट किया जाता है। अगर कोई अच्छे से रूलर काम नहीं कर रहा है तो उस मिस्टेक को जो हमने मिस्टेक कर दिया उसे वोट देके, तो उस चीज़ को हम इम्प्रूव कर सकते हैं, नेक्स्ट टाइम पे हम उसे वोट ही नहीं देंगे। तो Democracy की यही तो अच्छी बात है कि या तो रूलर अपने डिसीजन चेंज कर ले सिटीजन्स के अकॉर्डिंग, जो लोग बोल रहे हैं, पीपल्स बोल रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग डिसीजन चेंज करे, नहीं तो पीपल्स ही रूलर को चेंज कर देते हैं। और ये सारी चीज़ें नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में नहीं होता है। अभी अभी हमने जो पढ़ा उसको हम समराइज करते हैं। देखो, जो Democracy है वो हमें सब कुछ तो नहीं दे रही है, सारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन तो नहीं है, लेकिन ये एक बेटर ऑल्टरनेटिव है अगर हम किसी और फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को कंपैरिजन करें तो। ये एक गुड डिसीजन भी ले सकती है, बेटर चांसेस तो है ना गुड डिसीजन लेने के, क्योंकि ये पीपल्स की रिस्पेक्ट भी कर रही है और पीपल्स को अलाउ भी कर रही है कि जो पीपल्स की विशेज़ है वो पूरी कर सकते हैं वो लोग, और पीपल एक साथ रह भी रहे हैं इस वजह से। अगर डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट फेल हो रही है किसी भी काम को करने में तो वो अपनी मिस्टेक करेक्ट कर सकती है, और जो सिटीजन्स हैं वो भी अपनी मिस्टेक को करेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि उन्हें डिग्निटी मिलती है, उनको रिस्पेक्ट मिलती है, उनको इज्जत मिलती है इस चीज़ के लिए। तो वो अपनी मिस्टेक को ऐसे करेक्ट कर सकते हैं कि अगर उन्होंने किसी रूलर को चूज़ किया, वो काम ही नहीं कर रहा है, तो उनको लगेगा कि यार हमने तो गलत पर्सन को वोट दे दिया, हमने तो मिस्टेक कर दी। इस मिस्टेक को वो इम्प्रूव भी कर सकते हैं, करेक्ट भी कर सकते हैं। नेक्स्ट फाइव ईयर में वो उस रूलर को वोट ही नहीं देंगे। इसीलिए जो Democracy है ना, वो बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बोली जाती है। 1.4 ब्रॉडर मीनिंग्स ऑफ Democracy. इस चैप्टर में हमने देखा Democracy का मतलब क्या होता है और Democracy के फीचर्स क्या होते हैं। तो हमें काफ़ी आइडिया तो लग ही चुका है कि Democracy होता क्या है। और आज के टाइम पर ना रिप्रेजेंटेटिव Democracy होता है। रिप्रेजेंटेटिव मतलब होता है कि हमने किसी पर्सन को वोट दिया, कोई नेता चुना, कोई लीडर चुना, वो लीडर हमारे बिहाफ पे सारे डिसीजंस लेगा, तो वो हमने एक पर्सन रिप्रेजेंट कर दिया कि ये पर्सन लेगा अब सारे डिसीजंस, हमने इसको चूज़ किया है, तो इसलिए बोला जाता है रिप्रेजेंटेटिव। और जिस Democracy में रिप्रेजेंटेटिव होता है तो उसे बोला जाता है रिप्रेजेंटेटिव Democracy। Democracy कंट्री में सारे पीपल तो एक साथ रूल नहीं कर सकते ना, उन्हें कोई ना कोई एक लीडर चूज करना पड़ेगा।
तो इस वजह से जो मेजॉरिटी ऑफ पीपल होते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जिसको वोट देते हैं, तो वो पर्सन बनता है रूलर, और वो सभी के बिहाफ पे एक डिसीजन लेता है किसी भी चीज़ का। और वो रूलर इलेक्ट होकर आता है, मतलब इलेक्शन के थ्रू आता है, इसी वजह से उसे बोला जाता है इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव। अब ये सारी चीज़ हम इसलिए करते हैं, ये इसलिए नेसेसरी है क्योंकि मॉडर्न Democracy में ना सारे पीपल फिजिकली तो प्रेजेंट हो नहीं सकते एक साथ, एक साथ बैठ नहीं सकते। आप खुद सोचो कि पूरे इंडिया के पीपल एक साथ बैठ सकते हैं किसी भी डिसीजन को लेने के लिए? नहीं। तो इस वजह से हमें एक रिप्रेजेंटेटिव चूज करना पड़ता है और लोगों के पास, सिटीजन्स के पास इतना टाइम भी नहीं है और उनके पास इतनी स्किल्स भी नहीं है कि वो किसी भी डिसीजन को ले सके। तो इस वजह से वो अपने एक रिप्रेजेंटेटिव चूज करते हैं कि हम अपने एक रूलर चूज कर रहे हैं, वो हमारे बिहाफ पे सारे डिसीजंस लेगा। हमें काफ़ी कुछ क्लियर तो हो चुका है Democracy के बारे में, लेकिन ये भी एक ना मिनिमल अंडरस्टैंडिंग है Democracy की। हमें इस चीज़ की तो क्लियरिटी हो गई है कि Democracy और नॉन Democracy में डिफरेंस क्या है, लेकिन अगर हमें Democracy और एक गुड Democracy में डिस्टिंग्विश करना है ना, तो उसके लिए हमें और डीप में पढ़ना पड़ेगा अच्छे से, क्योंकि इस पूरे चैप्टर में हमें गवर्नमेंट के ही एग्जाम्पल दिए हैं। बियॉन्ड गवर्नमेंट देखें, यानी कि अपनी डेली लाइफ में हम देखें Democracy, तो उसमें हम कैसे एग्जाम्पल्स ले सकते हैं, तो वो हम देखेंगे अभी। यहाँ पर फर्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। अगर कोई डेमोक्रेटिक फैमिली है, डेमोक्रेटिक फैमिली है तो इसका मतलब कोई भी डिसीजन अगर उस फैमिली में लिया जाता है तो सबको एक साथ बिठाया जाता है, सबके ओपिनियंस लिए जाते हैं, तो वो एक डेमोक्रेटिक फैमिली हो गई क्योंकि वहाँ पे सबको राइट मिल रहा है। और अगर कोई टीचर अलाउ नहीं कर रहा है स्टूडेंट्स को कि वो अपने डाउट्स पूछ सके क्लास में, तो इसका मतलब जो स्टूडेंट्स हैं उन्हें फ्रीडम नहीं मिल रही है, फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं मिल रही है, वो खुल के अपने बातों को नहीं बोल सकते हैं, तो इसका मतलब यहाँ पे Democracy नहीं है। अब हम लास्ट एग्जाम्पल देखेंगे, कोई एक लीडर है और उसकी फैमिली है, वही सारे डिसीजन ले रही है पूरे कंट्री के, तो ये भी Democracy नहीं है ना। Democracy में क्या होता है, जब जो सिटीजन्स होते हैं वो अपने लीडर को इलेक्ट करते हैं और लीडर सिटीजन्स की प्रॉब्लम को देखता है तब डिसीजन लेता है, तो वो होती है डेमोक्रेटिक। तो Democracy वर्ड ऐसा है जिसको हम डेली लाइफ में भी यूज़ करके देख सकते हैं, जो हमारी डेली लाइफ के काम हैं, जो आसपास में हो रहा है हमारी लाइफ में, जो भी स्पेयर ऑफ लाइफ है हमारी, उसमें भी हम अप्लाई कर सकते हैं Democracy के प्रिंसिपल को। कभी-कभी हम Democracy वर्ड यूज़ करते हैं किसी एक एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट को डिस्क्राइब करने के लिए नहीं, बल्कि कुछ एम होते हैं जो Democracies में होने चाहिए। जैसे कि ट्रू Democracy वही होती है जब कोई भी बंदा भूखा ना सोए, और Democracy में ना हर सिटीज़न को इक्वल डिसीजन लेने का अधिकार होना चाहिए, इक्वल राइट मिलने चाहिए वोट देने के, और उनकी नीड्स को देखना चाहिए, जैसे कि सभी को इक्वल इन्फॉर्मेशन मिलना चाहिए, बेसिक एजुकेशन मिलनी चाहिए, इक्वल रिसोर्सेज मिलने चाहिए, और भी काफ़ी सारे कमिटमेंट जो भी Democracy में होते हैं। अगर हम इन पॉइंट्स को सीरियसली लें तो कोई भी कंट्री डेमोक्रेटिक नहीं होगी, क्योंकि जो Democracy कंट्री होती है, जैसे कि हमारे इंडिया ही ले लो, हमारे यहाँ भी तो पुअर पीपल होते हैं जो रात में कभी-कभी भूखे सो जाते हैं, उनको खाने को नहीं मिलता है। तो इसका मतलब हमारी कंट्री क्या डेमोक्रेटिक नहीं है, है ना हमारी कंट्री में Democracy. तो ये पॉइंट्स ये चीज़ बताते हैं कि जो मिनिमल Democracy है और जो गुड Democracy है उसमें डिफरेंस क्या है। जो गुड Democracy वाली कंट्री होती है उसमें सब कुछ अवेलेबल होता है। Democracy को इसलिए तो वैल्यू दी जाती है क्योंकि ये बताती है कि हमारी कंट्री में क्या-क्या वीकनेसेस हैं जिसको हम इम्प्रूव कर सकते हैं। और आज के टाइम पे Democracy में पीपल्स इलेक्ट करते हैं अपने रिप्रेजेंटेटिव और वो रिप्रेजेंटेटिव रूल करते हैं। अगर कोई स्मॉल कम्युनिटी है वहाँ पे डेमोक्रेटिक डिसीजन देखो कैसे लिए जाते हैं। सारे लोग जो होते हैं वो एक साथ बैठते हैं और डिसीजन लेते हैं, क्योंकि वो तो छोटी सी जगह है, वहाँ पे तो सारे लोग इकट्ठे हो सकते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल ले लो ग्राम सभा का, वहाँ पर ऐसे ही तो होता है। और कोई भी कंट्री में ना परफेक्ट Democracy नहीं होती है। अभी जितने भी हमने पॉइंट्स पढ़े हैं ये तो एक मिनिमम कंडीशन है कि ये तो होना ही होना चाहिए अगर जिस कंट्री में Democracy है। तो कोई भी डेमोक्रेटिक कंट्री है तो वहाँ पर सारी चीज़ें तो परफेक्ट नहीं है, तो उनको परफेक्ट बनाने के लिए हमें कांस्टेंट एफर्ट करने पड़ेंगे जिससे कि एक गुड डेमोक्रेटिक कंट्री बन सके, डिसीजन मेकिंग अच्छा हो वहाँ पे, सिटीजन्स को राइट मिले। अच्छी Democracy के लिए सिटीजन्स को भी तो वर्क करना पड़ेगा। हमें हमारे ऊपर ही डिपेंड करता है, सिटीजन्स के ऊपर ही डिपेंड करता है कि वो अपनी डेमोक्रेटिक कंट्री को स्ट्रेंथ मतलब मजबूत बनाए या उसे वीक बना दे। इसलिए रूलर्स पे ना डिपेंड होके हम सिटीजन्स को भी काम करना चाहिए Democracy के लिए। तो यही चीज़ तो डिफरेंट शो करती है हमें अदर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट से, क्योंकि हमारे गवर्नमेंट में Democracy रूल होता है, सिटीजन्स का रूल चलता है, और नॉन डेमोक्रेटिक में monarchy, dictatorship, one party rule होता है। वहाँ पे तो सिटीजन्स को पार्ट ही नहीं लेने देते हैं, पार्टिसिपेट ही नहीं करने देते हैं, तो सिटीजन्स करे तो करे क्या वहाँ पे। बट Democracy में तो ये फ़ायदा है ना कि हमें पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन मिलता है, सारे सिटीजन्स को राइट मिलते हैं इतने सारे। इसी बात पे चैप्टर होता है हमारा finish. Please like and subscribe my video and share with your friends. Thank you.